नमस्कार दोस्तों, आज का अपना चैनल egelectricgyan YouTube में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम एक induction के बारे में जानकारी लेंगे, जो कि ये induction उषा कंपनी का है और ये induction पूरी तरह से डेड है। देख रहे हैं यहाँ पर मैंने मेन बोर्ड में लगाकर यहाँ से स्विच को ऑन किया तो इस induction में बीप का आवाज़ आना चाहिए और दूसरा यहाँ से स्विच ऑन करने के बाद में इसमें डिस्प्ले शो करना चाहिए, लेकिन यहाँ से स्विच ऑन करने के बाद में इसमें कोई डिस्प्ले शो नहीं कर रहा है, ना बीप का आवाज़ आ रहा है। तो ये जो induction है पूरी तरह से डेड है। तो आज इसको हम रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले एक एक पार्ट को हम चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, कहाँ से ठीक होगा, कैसे ठीक होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ नीचे की तरफ स्क्रूप लगा होता है, तो नीचे की तरफ स्क्रूप को ओपन कर लेना है। तो मैंने स्क्रूप को पहले ओपन कर दिया है और इस induction में एक एक करके हम आज बतलाने वाले हैं कि इसको कैसे ठीक किया जाता है, कैसे चेक किया जाता है। तो दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल पर अभी तक नए हैं और अभी तक मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया करके मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों यहाँ कॉइल पर तीन स्क्रू भी दिया है, तीनों स्क्रू को हम ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद में यहाँ एक सेंसर का लीड होता है, इस सेंसर का लीड को निकाल लेना है। तो चलिए मैंने सेंसर को लीड निकाल दिया और देख रहे हैं अंदर में बहुत सारा कचरा इसमें जम गया है, लगा हुआ है। तो सबसे पहले इसको ब्रश ले साफ़ कर लेंगे, प्रेस कर लेंगे। तो चलिए ब्रश ले मैंने साफ़ कर लिया, या ब्लोअर मशीन से इसको साफ़ कर लेना है, किसी तरह से इसको प्रेस कर लेना है। और उसके बाद में सबसे पहले मेन लीड को चेक करना है। तो यहाँ पर मेन लीड को दोनों वायर को निकाल देंगे। तो चलिए यहाँ पर मैंने दोनों वायर को यहाँ बोर्ड से मैंने निकाल दिया। अब क्या करेंगे कि जो मेन लीड है, मेन लीड का दोनों वायर को मैंने चेक करेंगे, रेड वाला और ब्लैक वाला। तो यहाँ डिजिटल मल्टीमीटर यदि है तो बजर के पॉइंट पर रख लेना है। इस तरह से बीप का आवाज़ आना चाहिए। और यहाँ देख रहे हैं एल लिखा हुआ है और दूसरे साइड में एन लिखा हुआ है। तो एल वाला जो होता है रेड कलर का वायर होता है। तो इस तरह से बीप का आवाज़ आना चाहिए। और जो एन वाला है ब्लैक वाला वायर है। तो दोस्तों इसी तरह से सबसे पहले दोनों वायर को चेक कर लेंगे। और दूसरा चीज़ है कि फ्यूज को चेक करना है। तो यहाँ फ्यूज के दोनों पॉइंट पर हम मल्टीमीटर के दोनों पॉइंट पर रखेंगे तो बीप का आवाज़ आना चाहिए। तो दोस्तों देख रहे हैं इस मल्टीमीटर में कोई बीप का आवाज़ नहीं है। यदि फ्यूज सही रहता तो बीप का आवाज़ ज़रूर आता। और यहाँ पर देख रहे हैं एक बीडीआर दिया हुआ है जो कि बीडीआर जला हुआ है, जल गया है। तो इसको भी हम चेक कर लेंगे, अभी शॉर्ट नहीं है। और ये जो बीडीआर है हर कंपनी में नहीं देता है। तो यहाँ ये उषा कंपनी का है, इसमें बीडीआर दिया है। बीडीआर क्यों दिया जाता है? ये हाई वोल्टेज के लिए दिया जाता है। 240 वोल्ट ले ज़्यादा यदि आपका induction में सप्लाई आएगा तो ये जो बीडीआर होता है शॉर्ट हो जाता है। शॉर्ट होने के कारण क्या क्या ख़राब होता है? आपका फ्यूज ख़राब होगा, आपका मेन लीड ख़राब होगा। तो यहाँ पर बीडीआर से आउटपुट जो सप्लाई जाता है उधर कोई भी ख़राब नहीं होता है। बाई चांस से ऐसा समय आता है कि ख़राब हो जाता है। बीडीआर से पहले फ्यूज हुआ या डायोड हुआ या मेन लीड हुआ तो बीडीआर से पहले पहले शॉर्ट होता है। बीडीआर पहले शॉर्ट होगा, उसके बाद में फ्यूज उड़ेगा, डायोड उड़ेगा, मेन लीड भी ख़राब हो सकता है। इस तरह से ख़राब होता है। तो चलिए यहाँ पर मैंने मदरबोर्ड को निकाल कर इसमें एक एक करके और चीज़ चेक कर लेंगे, जो कि इसमें कैपेसिटर लगा हुआ है। कैपेसिटर को चेक कर लेना है, आईजीबीटी को चेक कर लेना है। तो यहाँ पर बीडीआर लगा हुआ था, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि फ्यूज जो है फ्यूज से होकर बीडीआर लगा हुआ है। फ्यूज से पहले यदि बीडीआर होता तो आपका फ्यूज भी नहीं उड़ता। तो यहाँ से फ्यूज से होकर आपको बीडीआर लगा हुआ है इसमें। तो देख रहे हैं मेन पॉइंट हुआ, और उसके बाद में इधर भी देख रहे हैं मेन जो पॉइंट है यहाँ से एक, एक फ्यूज लगा हुआ है। तो फ्यूज से होकर आपका जो है बीडीआर लगा हुआ है। यहाँ जो एक न्यूट्रल हो या फ्यूज हो ये डायरेक्ट चला गया है, और एक दोनों न्यूट्रल फ्यूज के पैरेलल में ये बीडीआर दिया जाता है। तो दोस्तों बीडीआर देने से बहुत सारा फ़ायदा होता है कि आगे कोई चीज़ कंपोनेंट ख़राब होने नहीं देता है। उतना ही से क्या होता है कि पहले ही आपका फ्यूज उड़ जाएगा या मेन लीड ख़राब होगा या डायोड ख़राब होगा। तो यहाँ पर बीडीआर के बदले यहाँ पर मैंने दूसरा बीडीआर लगाएंगे। और बीडीआर लगाने से पहले मल्टीमीटर से चेक कर लेना है कि बीडीआर जो है नए वाला सही है कि नहीं है। तो ये जो बीडीआर होता है शॉर्ट नहीं होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर मैंने सबसे पहले लगाने से पहले इसको चेक कर लेंगे हम। तो दोस्तों ये सही है और इसको सेम उसी तरह से लगा देना है।
तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने बी डी आर लगा दी। इसमें जो एक्स्ट्रा वायर है, एक्स्ट्रा तार को इसमें काट कर हटा देना है और इस पर पेस्ट वगैरह लगाकर अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैंने बी डी आर लगा दिया। उसके बाद में फ्यूज को एक पतला सा वायर, सबसे पहले एक पतला सा वायर लगाएंगे जो कि आगे शॉर्टिंग होने के बाद में फ्यूज उड़ जाए। तो इनमें से एक वायर को लगाएंगे। यदि बोर्ड सही हो जाएगा तो इसमें दो तीन वायर लेकर और उसके बाद में फ्यूज को लगा देंगे। तो सबसे पहले एक पतला सा वायर लगाकर सबसे पहले चेक कर लेना है कि सही हुआ है कि नहीं हुआ है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पतला सा एक वायर लेकर इस पर सोल्डिंग कर लेते हैं। आगे यदि कोई शॉर्ट होगा तो यहाँ से फ्यूज उड़ जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मैंने फ्यूज लगा दिया। उसके बाद में हमको आईजीबीटी चेक कर लेना है। इधर हालांकि कोई चीज़ शॉर्ट नहीं होना चाहिए, ना आईजीबीटी शॉर्ट होना चाहिए, ना कैपेसिटर शॉर्ट होना चाहिए। तो इस तरह से आईजीबीटी को चेक कर लेंगे। तीनों पॉइंट वापस में शॉर्टिंग नहीं बतलाना चाहिए। जिस तरह से मल्टीमीटर में लीड बतला रहा है कांटा, उस तरह से तीनों पॉइंट पर बारी बारी से पलटने के बाद में शॉर्टिंग नहीं बतलाना चाहिए। तो देख रहे हैं यहाँ पर इस पर बता रहा है, लेकिन बीच वाला पॉइंट पर नहीं बता रहा है। उसी तरह से यहाँ कैपेसिटर लगा हुआ है, तो इसमें दो कैपेसिटर लगा हुआ है, एक इधर है एक इधर है। दोनों कैपेसिटर को हम चेक कर लेंगे। कैपेसिटर भी यदि शॉर्ट होता है तो फ्यूज उड़ता है। तो यहाँ पर कैपेसिटर चेक करने के लिए कांटा थोड़ा सा उठेगा, उसके बाद में धीरे से ना नीचे गिर जाएगा। यदि कैपेसिटर सही होगा तो कांटा थोड़ा सा उठकर नीचे गिर जाएगा। उसी तरह से इसको भी चेक कर लेना है। ये जो कैपेसिटर है बिल्कुल शॉर्ट बता रहा है। इसका कारण है कि जो कॉयल है, कॉयल का दोनों वायर दोनों पॉइंट पर लगा हुआ है। देख रहे हैं दोनों साइड में पलटने के बाद में शॉर्टिंग बता रहा है। तो इस कॉयल का एक पॉइंट को अलग कर देंगे, उसके बाद में फिर चेक करेंगे तो शॉर्टिंग नहीं बतलाना चाहिए। तो चलिए इस कॉयल का एक वायर को हटाकर और इसको फिर से हम चेक कर लेंगे।
तो चलिए इस वायर को अलग कर लेते हैं। उसके बाद में इस कैपेसिटर को हम चेक करेंगे। देख रहे हैं अब नहीं बतला रहा है। और पलटने के बाद में लीड जो है हल्का उठकर फिर धीरे से ना नीचे गिर जाएगा। तो मान के चलिए सही हो गया। देख रहे हैं जो कॉयल है, कॉयल के दोनों पॉइंट पर रखेंगे तो मल्टीमीटर शो बताएगा। तो चलिए अब क्या करेंगे, इस वायर को यहाँ पर स्क्रू को अच्छी तरह से स्क्रू से कस लेंगे। स्क्रू को पूरा टाइट कस लेना है, ढीला नहीं छोड़ना है। यदि यहाँ स्क्रू ढीला छोड़ देते हैं तो पीसीबी प्लेट जो है, पीसीबी प्लेट जलने का डर रहता है। तो स्क्रू को अच्छी तरह से कस लेना है। अब चलिए हम एक बार इसको चेक कर लेंगे, उसके बाद में हम जितने सारे इसमें स्क्रूप है सारे स्क्रूप को कसेंगे। यदि सही हो जाएगा तो इसमें जितने सारे स्क्रूप है सारे स्क्रूप को कस लेना है। तो चलिए यहाँ सेंसर लीड को लगा दिए, यहाँ मेन लीड को लगा लेते हैं और यहाँ जो फैन वाला है फैन वाला वायर को भी लगा लेते हैं। और यहाँ जो स्टैंड है स्टैंड पर अच्छी तरह से इस कॉइल को बैठा लेंगे। अब चलिए पैनल को, जो पैनल वायर है यहाँ पैनल वायर को इसमें लगा लेते हैं और इसको टेम्प्रोरी इस पर स्क्रूप नहीं कसेंगे, फ़िलहाल चेक कर लेंगे, उसके बाद में स्क्रूप को कस लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैंने टेम्प्रोरी इसको बैठा लेंगे इस पैनल बोर्ड को। और सबसे पहले सीरीज बोर्ड में लगाकर चेक करेंगे। तो यहाँ सीरीज बोर्ड है मेरे पास और उसके बाद में यहाँ कंबाइंड बोर्ड में हम लगाकर induction का मेन लीड चेक कर लेंगे। तो देख रहे हैं यहाँ पर बल्ब जो है जल रहा है और अब सीरीज में हो गया है। तो चलिए सीरीज में लगाकर चेक कर लेंगे। तो दोस्तों देख रहे हैं सीरीज में लगाने के बाद में इंडिकेटर जल गया, बीप की आवाज़ भी आ चुका है। और चलिए यहाँ पर इस पर कोई लोहे का पत्थर रखकर चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ जब लोडिंग ले रहा है तो ये जो बल्ब है बल्ब जल रहा है, यानी कि ये लोडिंग ले रहा है, काम कर रहा है। तो अब क्या हुआ कि induction जो है बिल्कुल सही हो चुका है। अब इस मेन लीड को निकाल कर डायरेक्ट पैरेलल में लगाकर हम चेक करेंगे। तो चलिए पैरेलल में भी लगाकर चेक कर लेते हैं। चलिए मैंने पैरेलल में लगा दिया। जो लोहे का पत्थर है अच्छी तरह से बैठना चाहिए।
तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ लोडिंग ले चुका है। चलिए इसको पलट लेते हैं। बराबर बैठता है तो ये सेंसर जो है कैच कर लेता है, यदि बराबर नहीं बैठता है तो सेंसर कैच नहीं करता है। तो ये बिल्कुल सही हो चुका है। चलिए इस पर थोड़ा सा पानी डालकर हम चेक करके दिखा देते हैं ये हीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे चैनल पर पहली बार अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और लाइक कर दे। और मेरा वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब क्या करना है, induction में जो फ्यूज लगाए थे पतला वाला, अब उसको मोटा कर देना है और इसमें जितने सारे स्क्रू कसा हुआ था सेम उसी तरह से स्क्रू को कस लेना है। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाएं। नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से हम फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।